नमस्कार, मैं आशीष पाठक आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार Pariksha Plus में। RRB ALP assistant loco pilot में जो मेडिकल एग्जाम होने वाला है, इससे रिलेटेड बच्चों के काफ़ी प्रश्न थे कि सर जो मेडिकल होगा, क्या अगर मैं लेजर लेजिक लेजर करा लूं, ऑपरेशन करा लूं आंखों का, तो क्या मैं इसमें फिट हो जाऊंगा, पकड़ा नहीं जाऊंगा? इन सभी सवालों के और आंखों का जो टेस्ट होता है, जो ए वन मेडिकल मांगा गया है, ए वन मेडिकल होना चाहिए। आखिर ये ए वन मेडिकल का दायरा क्या है और इसमें कितना तक अगर चश्मा वाले या विदाउट चश्मा वाले क्या एलिजिबल हैं, इस प्रकार के जो प्रश्न हैं आपके कि क्या चश्मा अलाउ होगा या नहीं अलाउ होगा। जब बात हो गई ए वन की तो जाहिर सी बात है चश्मा उश्मा तो दूर से रखिए। तो जो भी आपके प्रश्न हैं, सवाल हैं, उन सभी को आज क्लियर हो जाएगा कि क्या-क्या टेस्ट होता है और कैसे कैसे टेस्ट किया जाता है। चलिए, तो जो लोग चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। पूरा इसमें मेडिकल का डिटेल आपको दिया गया है। अब मैं बता दूं कि टीम के द्वारा, Pariksha Plus के द्वारा एएलपी का कोर्स स्टार्ट कर दिया गया और बहुत ही डिस्काउंटेड प्राइस में है। आप Pariksha Plus एप्लीकेशन से या live dot Pariksha plus dot O R G से जाके आप देख सकते हैं। आपका ये आप वेबसाइट ओपन करोगे, उसी में RRB ALP pre plus mains मतलब सीबीटी वन और सीबीटी टू, इन दोनों की तैयारी हो रही है। चार सौ निन्यानवे रुपया इसकी फीस है। क्लासेस इसकी जो है मंडे से स्टार्ट हो जाएंगी। इसकी क्लासेस प्रॉपर आपकी मंडे से स्टार्ट हो जाएंगी। हम इसमें क्लास जो है रिकॉर्डेड प्लस लाइव दोनों देंगे, नोट्स देंगे, सेक्शनल टेस्ट होगा और आपका डाउट सेशन रहेगा और वैलिडिटी इसका टिल एग्जामिनेशन तक रहेगा। तो अब हम आते हैं अपने जो है, अगर किसी प्रकार की कोई क्वेरी है तो आप इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। किसी भी प्रकार की कोई क्वेरी आपके मन में चल रही है तो आप इन नंबर पे कांटेक्ट कर, कर सकते हैं, इक्यानवे उनतीस उनहत्तर सत्तर अस्सी पर भी। ठीक है, दो नंबर पे आप कांटेक्ट करके पता कर सकते हैं। अब हम मेडिकल टेस्ट पे आते हैं कि आखिर हमारा जो मेडिकल टेस्ट होगा उसमें क्या-क्या चीजें मांगी जाती हैं और क्या-क्या जरूरी है, ये ध्यान रखिएगा। तो जो आपके नोटिफिकेशन में लिखा गया है ए वन मेडिकल टेस्ट के बारे में, आप थोड़ा सा यहां पर ए वन वाले पर गौर करेंगे तो आपको दिखेगा कि ए वन में क्या-क्या चाहिए। जो डिस्टेंस विजन है, दूर की दृष्टि जो है आपकी कहां तक, तो ये आपका ध्यान रखिएगा। यहां छह बाई छह और छह बाई छह विदाउट ग्लास लिखा है ना, तो विदाउट ग्लास, बिना ग्लास के कोई भी चश्मा अलाउ नहीं है और बिना चश्मे के छह बाई छह, छह बाई छह होता क्या है वो मैं आपको दिखा दूंगा अभी, है ना। With fogging test, fogging test must not accept plus two D, ये ध्यान रखिएगा। फॉगिंग टेस्ट का मतलब है कि जब आपका चश्मा जब चेक कराने जाते हो तो वो देखे होगे एक लगाया जाता है चश्मे टाइप का, तो उसमें मतलब एक आंख को बंद करके ताकि बढ़िया से आपका पता चल पाए कि एकदम क्लियरली आपके हर एक आंख को अच्छे से चेक किया जाएगा। और यहां पे एक फॉगिंग मतलब धुंधला कर दिया जाता है, एक आंख पे लेंस लगा के plus do must not accept plus do, ठीक है। अब यहां पर धुंधला कर दिया जाएगा एक आंख को, सी आपसे ना दिखे, और दूसरे एक दूसरी आंख जो एक कह सकते हो कि बंद करके, तो धुंधला करके एक आंख को अच्छे से पूरा एक्यूरेट तरीके से चेक किया जाएगा, ऐसे दूसरे को किया जाएगा। तो ये आपको पूरा छह बाई छह कोई भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ये ध्यान रखिएगा कि ऐसा जैसे कभी-कभी होता है कि छह बाई छह तो होता है, लेकिन आपको स्पष्टता एक तरह से हम बात करें बहुत जोर लगानी पड़ती है कि पता चले एक आ, हर चीज है, विजिबिलिटी है, लेकिन आपको कंसंट्रेशन और चीजों के लिए आप देख तो रहे हैं छह बाई छह का, लेकिन आपको बहुत जोर लगाना पड़ता है। इस वजह से ये फॉगिंग टेस्ट के माध्यम से कि कंसंट्रेशन ये सब चीजें बहुत ज्यादा आपको आ, मतलब सर दर्द इस टाइप की चीजें तो नहीं होना हो रहा है कि कंसंट्रेशन करने में दिक्कत हो रही हो, हैवी हैवी फील हो रहा हो, ऐसा ना हो कि आप देख तो ले रहे हैं लेकिन जैसे चश्मा लगाने के बाद कभी-कभी हैवी हैवी फील होता है, उस हिसाब से चीजें ना हो रही हो, तो उसको एकदम एक्यूरेट नापने के लिए कि छह बाई छह है कि नहीं, ये फॉगिंग टेस्ट किया जाएगा। फिर आपका नियर विजन, आपका एक बात ध्यान रखना, यहां लिखा है ए वन, जनरल फिटनेस की बात किया ना, जनरल फिटनेस में आप physically fit in all respect, मतलब आपका हर चीज अच्छा होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आप दमा के मरीज हैं, सांस फूलता है, ये सब चीजें ऐस ये सब चीजें नहीं चलेंगी। फिजिकली एकदम हर चीजों में आप फिट होना चाहिए, कोई बीमारी नहीं होनी चाहिए आपको। ये ध्यान रखिएगा कि आप किसी बीमारी से जूझ रहे हो और एलपी बनने गए हो, तो ये सब चीजें तो नहीं रहेगी। बाकी ये आंख का अलग से भी, ये तो विजन स्टैंडर्ड है, बाकी फिजिकली फिट आप होने चाहिए। फिजिकली में कोई भी चीज आपका गड़बड़ नहीं होना चाहिए, इसीलिए इसमें पीएच कैंडिडेट को नहीं लिया जाता है, ये ध्यान रखिएगा। नियर विजन में अगर हम बात करें तो point zero six point zero six without glasses होना चाहिए, है ना, ये ध्यान रखिएगा। जो नियरेस्ट विजन है आपका वो भी बिना ग्लास के आपका सही होना चाहिए। और तीसरा जो आपका होता है must pass test of colour vision आपका नहीं होना चाहिए, Binocular Vision नहीं होना चाहिए, फील्ड ऑफ विजन नहीं होना चाहिए, नाइट विजन, Mesopic Vision, ये सभी आपके चेक किए जाते हैं कि इनमें इस, इस प्रकार की कोई दिक्कत तो नहीं है आपको। इनमें जो आपके होते हैं binocular, field of vision, night vision, है ना, तो ये सब आपको चेक करता है कि पता चले रात में ही आपको दिखना कम हो जाए तो ट्रेन कैसे चलाएंगे, तो वही बात है ना। तो यही सब चीजें हैं, आपको ये ध्यान रखिएगा। तो अभी हम आंख की बात करें, डिस्टेंस विजन की बात करें, है ना, यहाँ पे जो छह बाई है, डिस्टेंट विजन की बात किया जाए तो डिस्टेंट विजन में आपके क्या क्या देखा जाता है कि जब ये आपको चार्ट पढ़ाया जाता है, ये चार्ट आप लोगों को क्लियर दिख रहा होगा। इस चार्ट में आप जब देखोगे तो चार्ट में आपको यहां पर 16 दिख रहा है, तो ये सिक्स बाई सिक्सटीन इसको बोला जाता है। मतलब अगर ये आप एक लेटर पढ़ ले रहे हो आंखों से, जो डॉक्टर आपसे पढ़वाता है, तो वो आप 16 है। अगर ये लाइन पढ़ लेते हो तो 36 है, ये लाइन पढ़ लेते हो तो 24 है, ये लाइन पढ़ लेते हो तो 18 है, और ये लाइन पढ़ लेते हो तो आपका छह बाई बारह है, ये लाइन पढ़ लेते हो तो छह बाई नौ है, और अगर आप ये वाली लाइन पढ़ लेते हो इसके बाद से आपका पांच होता है, छह बाई पांच, तो ये आपका क्या है, यही सिक्स बाई सिक्स है। मतलब जब आप इस लाइन को बिना चश्मे के क्लियरली बिना जोड़ दिए अगर आप पढ़ ले रहे हो तब आपका डिस्टेंस विजन सिक्स बाई सिक्स कहलाएगा। तो बिना ग्लास के अगर ये वाली लाइन आप चार्ट तक पढ़ लोगे तो आप छह बाई छह में काउंट किए जाओगे, ये ध्यान रखिएगा। इसी तरह से नियरेस्ट विजन का होता है, नियरर वाला कैसे चेक होता है, इसके लिए भी एक चार्ट होता है, ये वाला ऐसे बनाया जाता है। इसमें आपको ये पढ़ाया जाता है, यहां से 25 सेंटीमीटर की दूरी से आपको ये पढ़ाया जाता है। अगर आप ये वाली लाइन पढ़ लेते हो तो एन बाई सिक्स यही पॉइंट सिक्स होता है, ये पॉइंट एट होता है, पॉइंट टेन होता है, पॉइंट ट्वेल्व होता है। तो ऐसे ही ये वाला जो अगर लाइन अगर आपने पढ़ लिया चार्ट में, इसमें जो दिया गया है यहां पर, ठीक है, तो ये समझ लो कि आपकी नियरेस्ट विजन भी सही है। तो ये आपको दिया जाता है, ये ध्यान रखिएगा, ये चेक हो जाता है। इसके बाद से आपका Colour Vision चेक होता है कि आप कलर ब्लाइंडनेस तो नहीं है, आपको कलर पहचानने में आ रहा है। जैसे आपको यहां पर दे दिया गया, अब पूछा गया यहां बताइए कि क्या लेटर इसमें है, आप देख के बता सकते हो। तो जैसे यहां पर है, आप देख रहे हो थर्टीन लिखा है, यहां पे सिक्सटीन लिखा है, नाइन लिखा है, ट्वेल्व लिखा है। तो जिसको कलर में पहचानने में दिक्कत होगी तो वो आप इसमें का कलर जो नंबर लिखा है वो पहचान नहीं पाएगा। जैसे यहां आठ लिखा है, ठीक है, तो ऐसे जिनको कलर ब्लाइंडनेस होगी, कलर ब्लाइंडनेस लिया नहीं जाता है, तो इसीलिए Colour Vision टेस्ट आपका कराया जाएगा। तो ये सब चीजें अगर आपकी ओके है तभी आप फॉर्म फिल करिएगा। थोड़ा सा भी आपको दिक्कत है एक बार अपना eye test करा लीजिए, पता चले आप मेहनत करो और बाद में आप सिलेक्शन सब कुछ हो और बाद में मेडिकल से आपको बाहर कर दिया जाए, क्योंकि यहां मेडिकल में कोई भी गुंजाइश नहीं चलेगी, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो पहले अपने आप का eye test अच्छे से कराओ और अच्छे हॉस्पिटल में जाके कराओ, छोटे जैसा जो खोले रहते हैं ऑप्टिमिस्ट उसमें जाके नहीं कराना है, आपको एक अच्छे आंख वाले हॉस्पिटल में जाइए जहां आपका कलर ब्लाइंडनेस चेक हो जाएगा, पूरा डिस्टेंस विजन फॉगिंग के साथ, प्लस आपके जितने भी यहां टेस्ट लिखे हैं वो सभी हॉस्पिटल में होते हैं, वो जाके आप आंख वाले में चेक करा सकते हैं ताकि आपको खुद पता चले। अब उसके बाद से होता है बाइनो Binocular Vision. Binocular Vision में बेसिकली होता क्या है, देखिए जैसे दो आंखें हैं आपकी, ये दो आई है ना आपकी, ये आंख है आपकी, लेफ्ट और राइट आंख है, तो किसी ऑब्जेक्ट पे फोकस करना है तो जो आप एकदम एग्जैक्ट जितनी आप ये आंखें आपकी यहां से यहां तक बना के देख रही हैं उतने ही आप इसको ऑब्जेक्ट को देखोगे इतना जैसे, तो सेम आप जिसको भी फोकस करोगे तो फोकस में आपकी दिक्कत नहीं होना चाहिए, है ना, कि पता चले आप फोकस कर रहे हो यहां तिरछा फोकस कर रहे हो, कुछ और देखने लगे, तो वो जो फोकसिंग है आपकी चेक होती बाइनोकुलर में। और अगर ये इसमें अगर हम बात करें दिक्कत होती है ना तो बहुत सारी समस्याएं होती हैं। अगर बाइनोकुलर विजन डिसऑर्डर जब होता है किसी को, तो किसी की आंख ऐसा लगता है कि नीचे की तरफ एक फोकस हो रहा है, एक, एक आंख सीधी देखती है तो एक नीचे की तरफ देखती है, एक बाहर की तरफ देखती है, तो कई सारे डिसऑर्डर होते हैं, है ना। एक क्रॉस हो जाती पूरा एकदम तिरछा, जैसे बोला जाता है ट्रिमरिंग, मतलब तिरछी, किसी की देखते हो ना तिरछी नजर होती है आंखों में, आ, कानियां जिसको बोला जाता था ऐसे बोला जाता है, तो का, मतलब कानी एक थोड़ा आंख का विजन जो होता है वो डाइ जानवरों में कैसा होता है ना, ये बाइनोकुलर में जानवर तो अपने पीछे तक देख सकते हैं, तो ऐसे ही आपका फोकस ऐसा नहीं होना चाहिए, आपका फोकस जिस किसी भी ऑब्जेक्ट पे करो तो एकदम दोनों आंख से वैसे ही होना चाहिए। तो यही बात है यहां पर देखिए कि यहां पर स्टार बेस्मिक है, यहां आप क्रॉस कर जाओ, है ना, आपको यहां पर किसी चीज पर कंसंट्रेट करने में दिक्कत हो रही है, कोई फोकस कोई पॉइंट है आपको कंसंट्रेशन करने में एक ही जगह एक पॉइंट पर, वहां पे दिक्कत महसूस हो रहा है, तो वो भी बाइनोकुलर टेस्ट में आपको पता चल जाता है। ठीक है, ये ध्यान रखें। जैसे एक यहां पर देख रहे हो एक चीज फोकस कर रहा है, एक आपकी कोने पे भाग रही है आंख, एक इधर कोने पे भाग रही है, तो इस प्रकार की चीजें आपके आंख में नहीं होनी चाहिए। कभी देखे होंगे कुछ लोगों की एक आंख सीधी रहती है, दूसरी जो है मूव करके एकदम पीछे ऐसे चली जाती है, तो इधर उधर देखती है, तो इस वजह से इन सब चीजों की अगर दिक्कत है तो आप जो है यहां पर ये चेक करा सकते हैं। दूसरा है आपका मेसोपिक, ठीक है, मेसोपिक जो होता है ये क्या टेस्ट होता है, गौधूल जिसको बोलते हैं ना, जो उस समय जो लाइटनिंग होती है एक तरह से, ठीक है, जब एकदम पूरा है ना शाम ढलने लगता है, सूरज डूब जाता है, गौधूल का जो समय होता है, उस समय आपका विजन, उस प्रकार के विजन का टेस्ट होता है, मशीन से टेस्ट होता है ये सब। तो यहां देख रहे हो ये दिन की लाइट है, इसको बोलते हैं photopic vision, day light. B वाला जो है वो मेसोपिक है, डॉन या डस्क वाला समय जो शाम का होता है उसके बारे में। और सी जो है आपका स्कोटोपिक विजन, जिसको नाइट विजन बोला है, नाइट में चेक करने के लिए।
ये दोनों चेक होते हैं। ग्राफ से आपको ये पता चलता है कि आप गोधूल के समय में चीजों को अच्छे से क्लियरली देख पा रहे हैं कि नहीं देख पा रहे हैं, तो ये सभी टेस्ट होती हैं। फिर उसके बाद से आपका जाओगे तो नाइट विजन टेस्ट होगा, है ना। नाइट विजन आपका टेस्ट होगा कि रातों में आप देख पाते हो कि नहीं देख पाते हो। पता चले ट्रेन चलाना है, आपका नाइट विजन अच्छा नहीं होगा, है ना, तो दिक्कत हो जाएगी। तो वो सब चीजें आपकी टेस्ट की जाती है। अब उसके बाद से यहां पर एक बात ध्यान दीजिएगा, आपके जो फॉर्म है, फॉर्म में साफ साफ यहां पर लिखा है proforma for medical certificate to be obtain from any eye specialist by candidate apply for the post of assistant loco pilot. आपको यह सर्टिफिकेट बनवाना है, किसके द्वारा बनाना है, किसी हॉस्पिटल में जाके, किसी ऑप्टिमिस्ट के पास जाके आपको ये सर्टिफिकेट बनाना अपने आंख का, आपको खुद कराना है। यहां पर इसी प्रोफॉर्मा में होना चाहिए। इसका एक बार आप लिख लोगे, प्रिंट करा लीजिएगा सेम फॉर्मेट में, चाहे ना ना इसी का प्रिंट ले लीजिएगा चाहे हो सके तो, और नहीं तो इसी ऐसा ही बनवा लीजिएगा। और इसी पे अपना फोटो चपकाइएगा, नीचे सिग्नेचर लगाइएगा। सेम प्रोफॉर्मा पे बनना चाहिए आपका मेडिकल वाला सर्टिफिकेट। डिस्टेंस विजन आपका यहां पर जो चाहिए वो लिखा गया है, और जो आपकी वैल्यू आएगी जो डॉक्टर साहब लिख के देंगे। और यहां पर नियर विजन चेक होगा, ये है आपकी रिक्वायर्ड, और जो आपकी वैल्यू आएगी। Colour Vision मतलब इसी के आसपास जो है एक्चुअल क्या आ रहा है, बाइनोकुलर टेस्ट जो हो रहे हैं उनका रीजन वो क्या आ रहा है, और सब चीजें करने के बाद it is also certified that he she has not undergo LASIK surger surgery और any surgery to correct refractive error. कोई भी एरर साफ साफ बोला है यहां पर। It is also certified that कि हम आप सर्टिफाई करते हैं कि इनका कोई भी करेक्शन के लिए लेजिक सर्जरी टाइप का कुछ नहीं हुआ है। तो ये तो यहां पर हो गया आप name of the eye specialist, उसका जो भी डॉक्टर होंगे उनका नाम, उनका रजिस्ट्रेशन जिन्होंने किया है, आपका रजिस्ट्रेशन होता है ना सभी डॉक्टर का, तो वैसे कहां पे कराया गया है, डेट क्या थी, और signature and seal of the eye specialist, उनका मोहर और सिग्नेचर लगेगा जो ऑप्टिमिस्ट होंगे, ये ध्यान रखिएगा। ठीक है, तो हाँ उन ये आपका हो गया क्या, जो मेडिकल वाला आपका आंख वाला बनना है उसका एक प्रोफॉर्मा हो गया। यहां पर एक आपका दिया गया है, ये जरूरी है ध्यान दीजिएगा। कई बच्चे कहते हैं सर हम लेजर कराए हुए हैं तो क्या हम एएलपी भर सकते हैं? एएलपी में लेजर वेजर कुछ नहीं चलता, ये ध्यान रखिएगा। साफ साफ लिखा है सेल्फ डिक्लेरेशन, ये आपको सेल्फ डिक्लेयर करना है, इसका भी आप निकलवा लीजिए, चाहे ऐसे ही बनवा लीजिए format. Self declaration to submitted at candidate apply for the post of assistant loco pilot regarding a LASIK और other corrective eye surgery against CEN। ठीक है, ये तो यहां अपना नाम, किस आपके पिता का नाम, रेसिडेंट कहां के हैं, और लिखा है here by declare date Declare that I have not undergo LASIK और एनी अदर करेक्टिव eye surgery, मतलब आपने कोई भी आंख को सही कराने के लिए सर्जरी नहीं कराई है, ये आप डिक्लेरेशन देंगे। और यही बोला है also agree that in case my declaration is found to be false, अगर मेरा डिक्लेरेशन फॉल्स मिलता है तो I shall be immediately disqualify and debarred from all the recruitment in the railway. ठीक है, तो सब जगह से आपको बंद कर दिया जाएगा। सिग्नेचर, नाम आपका, आरआरबी का रजिस्ट्रेशन नंबर जो है वो जब आप रजिस्टर कर लेंगे फॉर्म भरते समय तो वो आपको यहां पर डालना है, ये आपका सेल्फ डिक्लेरेशन होगा। तो कोई ये सोच रहा है कि मैंने लेजर कराया है, लेजिक कराया है, तो एकदम मत भरिए फॉर्म। आपका बहुत खतरनाक तरीके से मेडिकल चेकअप होता है, अगर आप पाए जाओगे तो फिर ये ध्यान रखिएगा आपको हमेशा के लिए रेलवे से डिबार्ड कर दिया जाएगा किसी भी भर्ती के लिए। तो जहां पे ए वन मेडिकल मांगा है कोई गुंजाइश नहीं है। आप अगर अच्छे से आपका डिस्टेंस विजन छह बाई छह है, पॉइंट सिक्स का नियर वाला है, आप सब कुछ मेडिकल में पहले जाइए एक डॉक्टर के पास, अपना अच्छे से चेकअप कराइए एक हॉस्पिटल में जाके कि Binocular Near Vision आपका सब कुछ अच्छा है, नॉर्मल है, जो रेंज दिया गया है तो ठीक है, अदरवाइज आप मत फिल करिए। फॉर्म फिल करोगे, मेहनत करोगे, लास्ट में आपको बाहर किया जाएगा, कोई मतलब नहीं। और वो आपको करना ही है। एक्चुअली आप सोचो कि पहले फॉर्म भर दे बाद में ये सब करेंगे, आपको पहले ही ये देखो ये दे दिया गया है फॉर्मेट आपको मेडिकल सर्टिफिकेट का, तो पहले तो आपको ये चीज करनी ही पड़ेगी। मेडिकल अपना आप देख लो, कंफर्म कर लो, फिर भरो फॉर्म को, ये तो बनवाना ही बनवाना है आपको, ठीक है। तो लेट क्यों करना, तो आप ये बनवा के चेक कर लो, आप सही हो तो फॉर्म भरो, अदरवाइज मत भरिए, ठीक है, क्योंकि ये आपको लेके जाना है ही है डीवी में। तो ये चीजें ध्यान रखिएगा। बाकी मैंने आपको बता दिया। तो जो लोग तैयारी करना चाहते हैं, जो पूरी तरह से फिजिकली फिट हैं, वो Pariksha Plus एप्लीकेशन से एएलपी का कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। पूरी तरह से चार सौ निन्यानवे में वो कोर्स आपको मिल रहा है, अभी ऑफर प्राइस है, और उसमें हम आपको प्री पढ़ाएंगे, फिर सीबीटी टू पढ़ाएंगे। सीबीटी टू का जो पेपर, जो कॉमन पेपर है वो हम पढ़ाएंगे, ट्रेड वाला उसमें नहीं रहेगा। अब किसी प्रकार की कोई समस्या है आपको तो आप कमेंट में बता सकते हैं, ठीक है। बाकी जो भी समय आपको दिक्कत हो रही है होगी फॉर्म वॉर्म फिल करने में, तो आप नंबर जो चल रहा है उस पर कांटेक्ट कर सकते हैं। आप जो भी आपकी समस्या होंगी आप कमेंट में करिएगा, हम पूरी कोशिश करेंगे कि आपकी समस्याओं का समाधान किया जाए। तो चलिए इसी के साथ मैं आप सभी से विदा लेता हूं। मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए, जबरदस्त रहिए।